आज मैं आएगी वीडियो आपको अवैर करने के लिए बनाई हूँ जैसे कि मैं आज बाहर गई थी तो मैंने देखा कि बहुत सार गन मास्क नहीं पढ़े तो प्रीस गैस यह करोना के इतना इसी मत लीजिए यह करोना इतना इसी नहीं है जैसे कि लास्ट वेफ वन 2020 में जब करोना स्टार्ट हुआ था और इंडिया में जब आया था बहुत सार रिजन अफेक्टेट हुए थी लेकिन वो मेडिसिन खाने के बाद या फिर अच्छा ट्रीटमेंट लेनी के बाद बहुत सार रिजन ठीक भी हो रहे थे क्योंकि डिकवरी डेट वह पर बहुत अच्छा 2020 में उसके बाद थोड़ा करोना कम हो गया तो हम लोग सोचे कि हां बस हो गया कम हो गया अभी बाहर जाएंगे अच्छा से एंजोई करेंगे मास्क नहीं पहनेंगे वैसे ही सोचे वह वैसे फंक्शन भी जब कोई भी फंक्शन किया तो जैसे पहले फंक्शन हो रहा वैसे बहुत सारे जण करौना में एफेक्टेड हुए थे, बहुत सारे जंका लंग्स में एफेक्ट हुआ, बहुत सारे जण जूद डियबेटीस च virus घू हा था, उनका ऑखिजन लेबल कम हो गया था, और जो 20 से कम इचमें है, जैसे कि 20 से 40 यह में इतने जन भी है वह लोग बहुत ज्यादा एफेक्टेट हुए थे और एक चीज की वह उन्हों का भी देथ भी हुआ था बहुत सा जनका मैं देखियों कुछ फैमली मेंबर में एक कुछ रिलेटीव में एक कुछ फ्रेंड्स में बहुत सा जन अफेक्टेट हुए थे और डेथ भी हुआ था गाईस यह इतना एजीली मत लीजिए वैक्सिन लीजिए गाईस फर्स्टोस लीजिए जाके वैक्सिन आप ले लिजिए पूरा आप रेजिस करोना हाथ में बहुंच आदा एफेक्टेट हो जाता है करोना में तो इसलिए इसको इतना एजीली मत लीजिए गाईस और मैं यह वीडियो इसलिए बना रहे हैं जो मुझे भी देख रहे हैं अगर आप एक एक करके अपने फैमिली मेंबर को बोलेंगे तो बहुत सारी चन करोना एफेक्टेट से बच सकते हैं गाईस मैं यह वीडियो आप लोगों के अच्छे के लिए ही बनाई हूँ आप लोगों के भलाई के लिए बनाई हूँ अगर बाहर जा रहे तो मास्क पहनिए सोसियल डिस्टन्स मेंटेन कीजिए भीडवडा के जगा से बचिए अगर आज कल तो और भी सब किछ मिल रहा है बहुत संविदा हो गया है और बस यहीं बोलना चाहती हूं और यहीं चीज़ की था बध को आने ना दे मुझे पता है कि आप लोग मेरे बास सुनेंगे और आगे जाके मास पहनेंगे और बाहर जाएंगे बस इतना ही बोलना चाहते हूं अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए share with your friends and subscribe to my channel till then bye bye guys take care and stay safe